सुष फ्रैंटों की की ये आप चाहें छपी डाले हैं मैंने और सकते हैं इख पारी और टर्डटा हुई एक अनियन डाले इन ये दोड़नने. और इसके अंदर हम Spices add करेंगे, आप Spices अपने टेस्ट के according अड़ करे सकते हैं, मैंने रेड चली पॉडर डाला है, थोड़ा सा करियंडल पॉडर डाला है, अब मैं इसके अंदर Salt add करूँगी, Hing add करूँगी, Salt add करूँगी, और मैं इसके अंदर Arm True Powder add करूँगी, थोड़ा सा गरम मसाला एट करूँगी मैं इसके अंदर और आप चाहे तो सीजनेबल वेजिटीबल भी इसके अंदर आट करे सकते हैं ग्रेट करके उससे भी काफी अच्छा टेस्ट रहेगा चीज आट करे सकते हैं आप इसके अंदर बस मैं सिंपल बनाने वाली हूँ और य इससे आपको बनाना बताऊंगी इसको मदब किस तरह से आप रोल करेते हैं पारी में में थोड़ा सा नमक डाला है जिसरी कि अना आप ब्रेड में भी सोल कर टेस्ट आएगा तो काफी अच्छा लगेगा और इससे स्क्वीज करेंगे डिप करके दो ब्रेड ली थी मैंने क क्योंकि ब्रेड बहुत चोटी है तो सिंगल ब्रेड से नहीं बन पाएगा अच्छे से और रोल करेंगी तो यह स्टफिंग जो दिख रही है वो डिफ्राय करने पर नहीं निकलेगी बिलकुल भी नहीं निकलती और यह मैं सिंगल सिंगल ब्रेड का करूंगी अगर आपको उस तरह से नहीं तरहीं लगदा तो आप इस तरह से भी बना सकते हैं एक ब्रेड पे स्टफिंग लगा कर दोसरी से कवर करके इसको रोल करेंगे मैंने और को गरम होने रख दिया है मेडियम तू लो फ्लेम पर हम इसे डिफ्राय करेंगे मतलब लो भी नहीं करने होती मीड दिफ्राय हो जाएंगे अच्छे से और आप इसे हारी धनीगी चटनी, कैचप जिसके साथ आप चाय सर्फ पर सकते हैं बहुत टेस्टी लगता है ये ये मेरे हो चुके हैं, देखिए आप बिल्कुल भी स्टस्टाफिंग भाहर नहीं नेखा लिया इनकी और काफी अच्छे से फ्राय हो चुके हैं, भाहर से एकडम क्रिस्पी और अंदर से एकडम सॉफ्ट तो बताईए आपको मरी रैसीपी कैसी लगी, अगर आपको तो बस चाय के साथ आप इन ब्रेड जोल्स को खाईए आपको बहुत मज़ा आएगा बहुत अच्छे लगेंगे मैं और इसी तरह से सारे बना लूँगी ब्रेड जो चोटी वाली ब्रेड है मैं उसका आधा पैकेट बना रही हूं मैं और अगर आप 6 आलो उबालेंगे तो आपकी सारी ब्रेड के बन जाएंगे अलान से अच्छे से स्चफिंग लगती है तो तो यह देखिए हमारे ब्रेड दोल्स रेडी हो चुके हैं अब आपको दिखाती हूं